वाहिगुरु जी का खाल सा वाहिगुरु जी की भते बाबा शिरी चांद जी दा जनम आठ सेतंबर 1494 सुल्तान पुरलो दी पिता गुरु नानक पार्शा जी माता सुलकनी जी देग रहे विच होया बाबा शिरी चांद जी शिरुतों ही उदासी संप्रदा देना जुडे रहे ते बाबा शिरी चांद जी उस परमातमा दी पक्ती देविच जादा तर लीन रहें दे सान एक वार बाबा जी उस परमातमा दे नाम नू जाप रहे सान ते पेंड़ दे कुछ लोग एक अतर होके आए ते नाड एक बालक नू लेया होया सी पेंड़ दे लोका ने बाबा जी नू बेंती किती की बाबा जी ये जड़ा बच्चा है ये ना ही सुन सकदा है ते ना ही बोल सकदा है आप जी उस परमातमा दे प्यारे हो ते इस बच्चे ते किरपा करो ये बोलन लग जाए ते सुनन लग जाए जदो सारियां संगता ने मिलकी अर्दास किती बाबा जी ने उस बच्चे वाल तक्या ते उस दा मसोम चैरा देखके बाबा जी नू दया आ गई ते बाबा जी ने अपने कर मंडल दे विच्चों जाल लेया ते प्रमातमादा नाम लेके उस बच्चे ते जाल दे शट्टे मारे जिस्तरा ही बाबा जी ने जाल दे शट्टे मारे वो बच्चे दी जेडी रसना सी वापस आ गई बच्चा बोलन लाग पेया ते सुनन लाग पेया जदो एक उतक सारे लोका ने देखेया ते सारे ने बाबा शिरी चांद जीनु पर नाम किता ते उसे बच्चे ने वी बाबा शिरी चांद जीनु कोटी कोटी पर नाम किता ऐसे महान संत महापुर्ष बाबा शिरी चांद जी जिनादे जीवन दियां ऐसी यां भहुत ली लामा सुनननों मिल दियां हान आप जीनू ए साखी किस्तर लगी अपने विचार सानू जुरूर सांजे करने जी वाहिग्रु जी का खाल सा वाहिग्रु जी की पते